Hello everyone and welcome back to my channel. तो स्वागत करता हूं आपका फिर से एक नए वीडियो में। तो आज की वीडियो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है जिसमें मैं आपको कुछ ऐसी किताबों के बारे में बताने वाला हूं जो बुक आपको 2022 में पढ़नी ही चाहिए, क्योंकि ये बुक आपको बहुत कुछ सिखाएगी। वैसे तो ये चारों बुक जो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, ये चारों की चारों बुक एक ही लेखक ने लिखी हुई हैं या कहें एक लेखिका ने लिखी हुई हैं, जो आपको आकर्षण का नियम सिखाएगी, प्रेम, शक्ति, साहस और साथ ही बहुत सारे रहस्यों का खुलासा करेगी। तो आप जान चुके होंगे कि मैं किस लेखिका के बारे में बताने वाला हूँ आपको, और वो लेखिका है, आपने सही गेस्ट किया, वो लेखिका है Rhonda Byrne, जिन्होंने द सीक्रेट सीरीज़ की बहुत सारी किताबें लिखी। हालांकि द सीक्रेट सीरीज़ की मेरे पास फोर बुक हैं और मैं चारों बुक आपके पास आपके सामने लेकर आया हूं ताकि मैं आपको बता सकूं कि वो बुक कैसी हैं, और मैं आपको एक रिकमेंडेशन ही दे रहा हूं इन बुक का, जो बुक आपको बहुत कुछ सिखाने वाली हैं। तो सीखने के लिए तैयार हो जाइए। तो ये जो चारों बुक हैं वो चारों बुक Rhonda Byrne की द सीक्रेट सीरीज़ पर आधारित हैं। पहली है रहस्य, दूसरी है शक्ति, तीसरी है जादू और चौथी है हीरो। इनके नाम मैंने आपको बता दी हैं और आप इनके अंदर क्या-क्या समाहित है थोड़ा बहुत मैं आपको बताने का प्रयत्न करूंगा, क्योंकि पूरा पूरा बताना मैं नहीं बता सकता अपनी वीडियो में, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो जो पहली बुक है वो है द सीक्रेट, इसे हिंदी में रहस्य कहते हैं और Rhonda Byrne ने लिखी हुई है ये बुक। और आप अपने हाथों में एक महान रहस्य थामे हुए हैं, युगों युगों से हस्तांतरित होता आ रहा है। सभी इसे पाना चाहते हैं। इसे छिपाया गया है, यह खो गया है, इसे चुराया गया है और ढेर सारी दौलत में इसे खरीदा गया है। सदियों पुराने यही रहस्य इतिहास की कुछ सबसे महत्वपूर्ण लोगों को मालूम था। Plato, Galileo, Beethoven, Edison, Carnegie, Einstein और अन्य महान हस्तियां या आविष्कारक, धर्मशास्त्री, वैज्ञानिक और चिंतकों को यह रहस्य पता था। अब यह रहस्य पूरी तरह से उजागर हो चुका है और ये आपके समक्ष प्रस्तुत है। ये रहस्य है आकर्षण का नियम, जो इस द सीक्रेट बुक में दिया हुआ है। ये है आकर्षण का नियम जो आपको आपके जीवन के महत्वपूर्ण तथ्यों को एकत्रित करके अपनी मनचाही चीज़ों को प्राप्त करने में एक बहुत ही अच्छा सहयोग प्रदान करता है। और जब आप और जब आप अपने आकर्षण के नियम को जान जाते हो तो आपको सब कुछ ज्ञात हो जाता है कि आप अपनी मनचाही चीज़ों को कैसे पा सकते हो, चाहे वो संबंध हो, चाहे वो धन संबंधी हो, चाहे वो मित्र संबंधी हो, चाहे वो स्वतंत्रता संबंधी हो, चाहे वो खूबसूरती संबंधी हो, चाहे वो शारीरिक बल संबंधी हो, शारीरिक, मानसिक, भौतिक सभी प्रकार की चीज़ों को आप प्राप्त कर सकते हो अगर आपको अपने आकर्षण के नियम के बारे में पता है। आप आकर्षण के नियम को इस बुक के द्वारा बहुत ही अच्छे तरीके से समझ जाओगे और ये बुक आपको Law of Attraction के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताएगी। तो ये है The Secret by Rhonda Byrne. Rhonda Byrne की जो दूसरी बुक है वो है बहुत ही अच्छी बुक और ये है शक्ति, सीक्रेट सीरीज की दूसरी बुक शक्ति। रोंडा बर्न ने इसे लिखने में बहुत ज़्यादा एफर्ट दिया है और इस बुक को मुझे पढ़कर ऐसा लगा जैसे इस शक्ति का नाम प्रेम होना चाहिए था और प्रेम ही वो शक्ति है जो आपको बहुत सारी महत्वपूर्ण इवन ज़िंदगी की सारी चीज़ों को प्राप्त करने के लिए आपको प्रेम की आवश्यकता होती है। अगर आप में प्रेम है, अगर आप में दया भावना है तो आप कुछ भी प्राप्त कर सकते हो। प्रेम एक महान शक्ति है, ऐसा इस बुक में लिखा हुआ है। और आप जब अपने प्रेम को यानी अपनी शक्ति को पहचान लेते हो तो आप बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाते हो। ठीक है, तो ये है द शक्ति। इसके पीछे कुछ लाइनें जो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा। आपको एक अद्भुत जीवन जीने के लिए बनाया गया है। मैं इस पुस्तक में आपको अद्भुत जीवन जीने का तरीका बताना चाहती हूँ। जीवन के बारे में ऐसे बहुत कुछ जो आप जान सकते हो और आप सब कुछ अच्छा कर सकते हो। दरअसल यह अच्छे से भी अच्छा या अद्भुत है। आपको जीवन जो जितना आसान लगता है, दरअसल यह उससे भी अधिक आसान है जब आप यह जान लेते हो कि जीवन किस तरह काम करता है और आपके भीतर कितनी बड़ी शक्ति है, तो आप जादू की छड़ी लहराकर अपनी आंखों से जादू होते देखेंगे और फिर आप अपना अद्भुत जीवन पूरी तरह से बदल देंगे। तो ये है शक्ति बाय रोंडा बर्न। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट बुक पर। नेक्स्ट बुक है कृतज्ञता के बारे में यानी ग्रेटिट्यूड के बारे में आपको बताने वाली एक बहुत ही शानदार बुक जो मैंने लगभग तीन बार पढ़ चुकी है और ये है द सीक्रेट सीरीज की तीसरी किताब जादू बाय रोंडा बर्न। रोंडा बर्न ने इस किताब को बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा है। आप जब इस बुक को पढ़ रहे होते तो आपको अपनी कृतज्ञता यानी ग्रेटिट्यूड के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन और इन्फॉर्मेशन पति पता चल जाती है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन और अफर्मेशंस पता चल जाती है जिसके द्वारा आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हो।
इवन अगर आपको आपकी कृतज्ञता या ग्रेटिट्यूड के बारे में पता होता है, आप समस्त ब्रह्मांड के लिए कृतज्ञ होते हैं, तो आपको हर एक चीज़ बड़ी ही आसानी से मिल सकती है। जादू हमें बताता है एक शब्द से सब कुछ बदल जाता है। 2000 वर्षों से भी अधिक समय पहले की बात है जब कुछ गूढ़ रहस्य शब्दों को एक धर्म ग्रंथ में छिपाया गया था, तब से आज तक उन शब्दों को जिन्होंने पढ़ा उन्होंने उनका गलत अर्थ ही समझा, वे दुविधा में पड़ गए। इतिहास में सिर्फ चंद लोग ही हैं जिनको एहसास हुआ कि वे शब्द साधारण नहीं हैं, बल्कि एक पहेली जैसे हैं। और एक बार जब आप वह पहेली सुलझा लेते हो, एक बार जब आप इस रहस्य से पर्दा हटा देते हो, तो आपकी नज़रों के सामने एक नया संसार प्रकट हो जाता है। जादू में Rhonda Byrne संसार को और उसके जीवन को बदल देने वाली ज्ञानमय प्रदान करने वाली बातें उपलब्ध कराती हैं और 28 दिन की यह अविश्वसनीय यात्रा में वे आपको सिखाती हैं कि आप अपने रोजमर्रा के जीवन में इस ज्ञान का इस्तेमाल कैसे करें, आप अपने जीवन में कृतज्ञता का, ग्रेटिट्यूड का इस्तेमाल कैसे करें। Rhonda Byrne 28 दिनों के चैलेंज के साथ आपको सिखाती हैं, तो ज़रूर पढ़िए जादू बाय Rhonda Byrne. अगली बुक जो सीक्रेट सीरीज की चौथी बुक है वो है हीरो। ये भी Rhonda Byrne ने लिखी हुई है और ये किताब भी आपको बहुत सारे लोगों के संस्मरणों को बताएगी जिन्होंने अपने जीवन में एक सुपर हीरो की तरह कार्य किया, अपने जीवन से दूसरे लोगों की भी मदद की और बहुत कुछ प्राप्त किया, शोहरत, दौलत सब कुछ प्राप्त किया। साथ ही वो इतने अमीर हो गए कि उनने हर एक इंसान की मदद करने के पूरा पूरा हौसला लिया और उसे पूरी पूरी तरह से निभाने की कोशिश भी की। और हीरो के बारे में Rhonda Byrne हमें बताती हैं। ये बुक आपको बताती है, यह कहानी इस बारे में है कि आप इस पृथ्वी नामक ग्रह पर क्यों हैं। आपके बारे में कुछ खास है, कोई ऐसी चीज जो बनने और करने के लिए आप पैदा हुए हैं, जो हम बाकी सात अरब लोगों में से कोई नहीं बन सकता या कर सकता है। एक जीवन है जिसे जीने के लिए आपको भेजा गया है, एक यात्रा है जिसे करने के लिए आपको भेजा गया है। यह पुस्तक उसी यात्रा के बारे में आपको बताती है। आज संसार के बारह सबसे सफल लोग आपकी अपनी असंभव दिखने वाली कहानियों को बता रहे हैं और यह दिखा रहे हैं कि आप हर उस चीज़ के साथ पैदा हुए थे जिसकी ज़रूरत आपको अपना सबसे महान सपना पूरा करने के लिए है, और ऐसा करके आप अपना मिशन पूरा कर लेंगे तथा सचमुच संसार को बदल देंगे। एक बार की बात है, एक हीरो था। हीरो के बारे में बताने वाली, यानी जो रियल हीरो हैं उनके बारे में बताने वाली Rhonda Byrne की लिखी हुई बहुत ही अच्छी बुक हीरो, जो सीक्रेट सीरीज की चौथी बुक है, जिसे पढ़कर आपको हीरो के बारे में, यानी जो असल ज़िंदगी के हीरो उनके बारे में पता चलेगा।
तो ये है रोंडा बर्न की वो चार बुक जो मैंने आपको बताई और आपको इन सारी बुकों को पढ़कर बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आप बहुत कुछ सीख सकते हो, आप अपनी आप में बहुत सारे बदलाव ला सकते हो, इवन आप अपनी ज़िंदगी भी बदल सकते हो। अगर आपने इन बुक में समाहित ज्ञान को अपने अंदर समाहित कर लिया तो आप एक सफल व्यक्ति बन सकते हो, एक हीरो बन सकते हो, आप अपनी ज़िंदगी में जादू ला सकते हो, आप अपनी शक्ति को बढ़ा सकते हो और बहुत सारे रहस्यों को सुलझा सकते हो। तो ये है मेरी वीडियो जो मैंने आपके लिए प्रोवाइड की और मैं जल्दी मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में और आपको बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा। और, और हाँ, आप बहुत सारी रीडिंग कैसे कर सकते हो, बहुत सारी बुक कैसे पढ़ सकते हो, इसी पर मैंने एक वीडियो और शूट की हुई है। वो वीडियो कल आने वाली है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा। साथ ही आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.